Concentrated hydrochloric acid के रिएक्शंस की बात करेंगे आज के 5 Minute Chemistry में। शानदार क्वेश्चन है, इंटीजर आंसर टाइप। आपको बताना है how many of the following can dissolve in concentrated HCl। इस एक रिएक्शन के बहाने 10 प्रॉपर्टीज देखने वाले हैं हम। लगभग 10 रिएक्शंस तो हैं ही, कई सारी प्रॉपर्टीज और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं जिनको हम देखेंगे इनऑर्गेनिक के। फटाफट पहले ट्राई कीजिए। Calcium oxide, manganese dioxide, tin stone SnO2, Pb3O4, red lead, ferrosoferric oxide Fe3O4, PbCl2, mercurous chloride, silver chloride, cupric chloride and barium carbonate. 10 compounds दे रखे हैं। कौन घुलेगा HCl में? हिसाब लगाना है आपको, गिनती करनी है और बताना है। आपके रास्ते से हट गए हैं ताकि आप आराम से सोच सकें और निर्णय ले सकें। वीडियो को चाहे तो रोक लीजिए, पहले आंसर निकाल लीजिए। आंसर निकालने के बाद नीचे लिख के बताना भी है कि ये आंसर आया है आपका। सिर्फ मन में छुपा नहीं लेना है, डिक्लेयर करिए, बताइए। गलत हो गया तो डर किस बात का, सही करेंगे उसे, कंसेप्ट को ठीक करेंगे, विश्वास मजबूत होगा। करिए, फिर वीडियो देखिएगा आंसर का और डिस्कशन का। उम्मीद है आपने सॉल्व कर लिया होगा। तो आइए देखें क्या होता है किसके साथ। एक एक करके रिएक्शन लिखते हैं और देखते हैं क्या होगा हमारा, हमारा मतलब इस रिएक्शन का। वेल, कैल्शियम ऑक्साइड है, सारे के सारे ऑक्साइड्स क्या करेंगे? Calcium oxide basic, oxides basic होते हैं, HCl acid है, क्या रिएक्ट करेगा? बिल्कुल बनाएगा कैल्शियम क्लोराइड। क्या पानी में सॉल्युबल है? जी हाँ, और साथ में बन जाएगा पानी। वेल, तो क्या ये घुल गया? ऑफ कोर्स घुल गया। Yes, is that an answer? Definitely it is. Manganese dioxide कैसा कर सकता है? मैंगनीज डाइऑक्साइड अगर कंसंट्रेटेड HCl के साथ आप गर्म करेंगे, आप देखें ये रिडॉक्स करेगा। MnO2 will be reduced to aqueous MnCl2, HCl will be oxidized to chlorine. क्या घुल जाएगा? हाँ, वो काला काला सॉलिड MnO2 तो घुल जाएगा, एक्वस MnCl2 बन जाएगा। तो यस, घुलने का कारण अलग है, यहां सिंपल एसिड बेस था, यहां रेडॉक्स है, पर यस it is possible. अगर इसी की बजाय उसी से मिलता जुलता SnO2 है, वाओ, क्या ये नहीं घुल सकता? आ, नहीं। क्यों? मान लीजिए गलती से घुल भी गया तो क्या बनाएगा? SnCl4 plus पानी? जी नहीं, ये आपस में रिएक्ट करेंगे, SnCl4 की हाइड्रोलिसिस हो जाएगी और वो वापस पलटकर इधर चला जाएगा। तो सॉरी, वो इधर नहीं आता। प्लस फोर के ऑक्साइड्स HCl में नहीं घुलते। जी हाँ, वो सिर्फ HF में घुलेंगे, HCl, HBr, HI में नहीं। SnO2 can not be dissolved in HCl like this.
वेल, उसके बाद था P B three O four. P B three O four की कोई खास बात है? जी हाँ, M N O two वाला कंसेप्ट ही है। P B three O four एक बढ़िया और बेहतरीन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। कॉन्सेंट्रेटेड HCl के साथ गर्म कीजिए, क्या बनेगा? लेड प्लस टू प्लस फोर का मिक्सचर है, नीचे आएगी प्लस टू में बना देगी P B C L two. P B C L two तो पानी में सॉल्युबल नहीं होता, हीट कर दीजिए, हॉट वाटर में सॉल्युबल है P B C L two, साथ में क्लोरीन निकल जाएगी, पानी पानी बनेगा, घुल जाएगा। हाँ, कैन डिसॉल्व बोला था, घुल सकता है, अवश्य घुल सकता है, बस गर्म करने और उबालने की बढ़िया से जरूरत है। तो P B three O four, the answer is yes, it is P B three O four. P B three O four से ही मिलता जुलता है, दिखता है F E three O four, पर प्रॉपर्टीज में बहुत ही अलग है। क्यों? लेड एक शक्तिशाली ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, आयरन प्लस थ्री में उतना शक्तिशाली बिल्कुल भी नहीं है। सिंपल रिएक्शन होगा, बना देगा F E C L two plus बन जाएगा F E C L three plus of course हो जाएगा पानी पानी और खत्म हो जाएगी इसकी कहानी <clears throat> इस तरह से, राइट। तो will it dissolve? Yes, but again एक जैसे दिखते हैं पर अलग अलग कारण है, इसमें रेडॉक्स हो रहा है, इसमें नहीं हो रहा, पर घुल जाएंगे। P B C L two वैसे तो हॉट वाटर में सॉल्युबल था, आप HCl डाल देंगे तो यस P B C L two react करेगा और बना सकता है H two P B C L four, chloroplumbic acid. ओ वाओ, क्या कंसेंट डाइल्यूट में नहीं होता, कंसंट्रेटेड के साथ ही होगा ये। और क्या ये घुल जाएगा? हाँ जी, ये घुल जाएगा, yes. Chloro complex lead, lead halo complexes बनाती है जबकि साइनो कॉम्प्लेक्स नहीं बनाती। कंसेप्ट ध्यान से सुनिए। H G two C L two और ए जी सी एल, ये बड़े बदमाश हैं। मरकरी और सिल्वर के क्लोराइड से इसको घास नहीं डालते, कोई हेलो शैलो कॉम्प्लेक्स नहीं बनाते। क्या होगा? जवाब है कुछ नहीं होगा, नालायक कहीं नहीं घुलेंगे। सी you C L two, ये तो पानी में घुल जाता था, तो एच सी एल में घुलेगा? ऑफ कोर्स घुल जाएगा, कुछ बनाएगा। कॉपर को भी क्लोरो कॉम्प्लेक्स बनाने का बहुत शौक है, बना सकता है H two C U C L four. जी हाँ, अरे वाह, तो बढ़िया है, बेहतरीन है। घुलेगा क्यों नहीं घुलेगा? Of course yes. And last and the least, थोड़ी जगह खाली कर लेते हैं अपने लिए। अपने पास है barium carbonate. Will barium carbonate dissolve in HCl? बिल्कुल, all carbonate dissolve in HCl, बनाएगा aqueous BaCl2 plus H2O, और हम बुलबुले हैं इसकी, और ये है CO2 हमारा, CO2 के बबल्स निकल जाएंगे, वो घुल जाएगा, यस। तो one two three four five six seven, five minute chemistry, पता नहीं सात मिनट ले रही है शायद, आंसर है सात। सहमत हैं आप? ये थी आज तक की बात, और अब आ रहा है आज का क्वेश्चन।
लेकिन उसके पहले एक बात बता दूं, संडे को लाइव आ रहे हैं, करेंगे दिल की बात। और मैंने आपसे सजेशंस भी मांगे थे, ऐसी कोई चीज़ जिसके बारे में आप बात करना चाहें, chemistry के क्वेश्चंस नहीं, उनके बारे में तो हम रोज बात कर रहे हैं। आप पोस्ट करते हैं और आपके पोस्ट में देखता हूं और वहां से जो टॉपिक्स आप बताते हैं, क्योंकि बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं, सारे एक साथ नहीं करे जा सकते, पर एक एक करके उसमें से ही टॉपिक निकाल के किसी बहाने से उस पर क्वेश्चन बना के उसकी थ्योरी बता के आपको बताने की कोशिश करता हूं, ताकि आपको इससे लगातार फायदा होता रहे। लेकिन आप अपना काम नहीं कर रहे, मैं लगातार महीने भर से डटा हुआ हूं, एक महीने से ज्यादा हो गया, रोज हम आ रहे हैं, बात कर रहे हैं। आपका क्या काम था? आपको शेयर करना था, सब्सक्राइब करना था, और पसंद तो आपकी अपनी है, नो डाउट आपकी इच्छा पर है, पर शेयर करते रहिए, लगातार अच्छी बातें बताते रहिए, अपने जूनियर्स को, अपने अड़ोसियों को, पड़ोसियों को, बैचमेट्स को, मम्मी को, पापा को, सबको बताइए और उन्हें chemistry सीखिए और सिखाइए। और फिलहाल आइए हम करते हैं हमारा आज का क्वेश्चन, जिसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे और जिसका सोल्यूशन मिलेगा vyas edification के प्लेटफॉर्म पर, उसी प्लेटफॉर्म पर जहां हमारे इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक के कोर्सेज भी हैं। 15 दिन तेज दनादन फटाफट back to back short course हैं, एग्जॉस्टिवली सारे मेजर मैकेनिज्म्स हमने कवर करने हैं organic chemistry में, जीओसी को रिवाइज कराया है, और इनऑर्गेनिक में एसपी डी ब्लॉक क्वालिटेटिव मेटलर्जी, सारा जो जहरीला पोर्शन था, जो 1/3 inorganic chemistry का वेटेज होता है, उसका हाफ हमने कवर कर लिया है। निश्चित रूप से ये वो ऐसा पोर्शन है जो आपको बहुत डिस्टिंक्ट कॉम्पिटिटिव एज दे सकता है। क्यों? क्योंकि अक्सर एग्जाम में टॉपर्स भी इस पोर्शन से बहुत डरते हैं और छोड़ के जाते हैं और अपने नंबर गंवा देते हैं। मिस मत कीजिएगा इसे, नंबर और स्कोर बूस्ट करने का असाधारण मौका है आपके पास। आइए आज का क्वेश्चन देखें। आज का क्वेश्चन भी बहुत शानदार है। How many of the following can dissolve in aqueous potassium iodide? Session में हमने बात करी थी कॉन्सेंट्रेटेड HCl में, और आज हम बात कर रहे हैं एक्वस के आई में कौन घुल जाएगा। दिमाग के घोड़े दौड़ाइए, बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट्स हैं इसमें, कई सारी अलग-अलग फीचर्स हैं जो रोल्ड इन वन हमने एक साथ आपको दे दिए हैं। गेस कीजिए, 10 पदार्थ दे रखे हैं, solid iodine, lead sulphate, bismuth iodide, mercuric iodide, AgCl, cuprous sulphide, rhombic sulphur, white phosphorus और एक ऑर्गेनिक कंपाउंड भी है, जी हां, मिथाइल क्लोराइड। कौन घुलेगा एक्वस केआई में, कितने घुलेंगे एक्वस केआई में, ये सब आपको बताना है कमेंट बॉक्स में लिखकर। आंसर दें, बताएं, बने रहे हमारे साथ और उत्साह से तैयारी करें iit-jee की। क्यों? क्योंकि अभी फटाफट सितंबर मास में ही आपके जीवन का सबसे बड़ा मोड़ लेने वाला एग्जाम आने वाला है। जो 2020 दे रहे हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है, जो देने की योजना बना रहे हैं वो भी बने रहें, पढ़ते रहें और उत्साह बनाए रखें। That's it, all the best.